फल में बारूत डाल कर जिस तरह से इंसान ने एक भूकी, प्यासी, हतनी को मार डाला इसे देखकर तो कुरोना भी नहीं सोचता होगा, इतना निर्दवी तो खुद मैं भी नहीं था जितना इंसान हो गया है केरल जैसे सिक्षित राज में एक गर्भवती हतनी मल्ल पुरम की सडकों पर खाने की तलाश में निकलती है, उसे अननास आफर दिया जाता है वहाँ मनुष्य में भरोसा करके खा लेती है, वहाँ नहीं जानती थी कि उसे पटाखों से भरा अननास खिलाया जा रहा है पटाखे उसके मुँ में फटते हैं, उसका मुँ और जीब बूरी तरह से जोटिल हो जाता है मुँ में हुए जक्मों की वजह से वह कुछ नहीं खा पा रही थी, गर्भ के दरान भूग अधिक लगती है, उसे अपने बच्चे का भी ख्याल रखना था, लेकिन मुँ में जक्म की वजह से वहाँ कुछ नहीं खा पाती है घायल हतनी भूग और दर्द से तड़ती हुई, सडकों पर भटकती रही, इसके बाद भी वहाँ किसी भी मनुष्य का कोई नुक्षान नहीं करती, ना पहुचाती, ना किसी का घर तोरती, ऐसे में वहाँ पानी खोजते हुए, नदी के किनारे पहुचती है मुह में जो आग महसूस हो रही होगी, उसे बुझाने का यही उपाय सुजा होगा उस हतनी को, फौरस्ट डिपार्टमेंट को जब इस घटना के बारे में पता चलता है, तो वहाँ उसे पानी से बाहा लाने की कोशिश करते हैं, लेकिन हतनी को सायद समझ आ गया, कि उसका अंत निकट है, और कुछ घंटे बाद ही नदी में खड़े खड़े वो दम तोड़ देती है, इन पड़े लिखे लोगों से बहतर वहाँ आदिवासी हैं, जो जंगलों को बचाने के लिए अपनी जान लगा देते हैं, जानवरों को बचाने के लिए अपनी जान लगा दे इन लोगों को पता होता है कि किस तरीके से इन लोगों से प्रेम किया जाता है, कैसे जंगलों को प्रेम किया जाता है, कैसे जानवरों उसे प्रेम किया जाता है वहाँ खबर जादा पुरानी नहीं हुई है जब अमेजन के जंगल जले इन जंगलों में जाने कितने जीव मरे हुँगे आस्टेलिया में हजारों उट मार दिये गए यहाँ कहकर कि यहाँ जादा पानी पीते हैं कितने ही जानवर मनुष्य के स्वार्थ की भेट चरते हैं भारत में हाथियों की कुल संक्या 20,000 से 25,000 के बीच है भारतिये हाथी को विलुप्त प्राई जाती के तौर पर वर्गित किया गया है हाती एक ऐसा जानवर है जो किसी जमाने में राजाओं की शान हुआ करता था आज अपने अस्तित्व के लिए लड़ रहा है धरती का एक बुद्धिमान, समझदार, याद्यास्त, मैं सबसे तेज, शाकाहारी जीव क्या बिगार रहा है जो आप सभी उसके साथ यह सलूप कर रहे है सब जीव कुद्रत के लिए एक समान है इंसान से ज़्यादा तो पिर्थवी की महता जानवर समझते है हम इंसानों ने तो आधुनिक्ता के ढौंग पर पूरे कुद्रत को उधल्प जन्तु जानवरों को आप जीने दें वो क्या आपका बिगारते हैं बात करते हैं कि जानवरों के साथ ऐसी गलत अपराद या बबरता करने पर क्या हमको सजा मिलती है क्या आपराद ही इंडियन पैनल कोड 428 सेक्षन आपको यहां बताता है कि 10 रुपे यह जो सेक्षन हमारा बना था 1860 में बना था उसके हिसाब से यह बताया कि 10 रुपे के मूल्य से उपर जो भी आपका जानवर आता है आप तो देखे इस टाइम पे 10 की जगा वो हजार हो गया है क्योंकि वो सेक्षन 1860 में बना था तो आज का हजार उस टाइम के 10 के बराबर होता है तो अगर 10 रुपे के मूल्य के किसी जानवर के साथ आप मारते हैं या उसके साथ मतलब उसको कोई चोड पहचाते हैं या पॉजन खिलाते हैं तो उसमें जो आपको सजा मिलेगी 2 साल की आपकी सजा होगी प्लेस जुर्माना होगा और साथ में दोनों चीजे भी लग सकती है जुर्माना भी आपको देना हो सकता है और दो साल की सजा भी आपको मिल सकती है सेकंड जो आता है IPC 429 उसमें क्या प्रभधान होगा इसमें जो 50 रुपी इस वक्त के हिसाब से आपका जैसे जो भी आपका गाई हो गया आपका बैल हो गया या आपका हाथी हो गया और जो भी बड़े बड़े जानवर जो काफी मूल लेके होते हैं तो उन जानवरों के साथ अगर आप कोई गलत पॉईजन खिला देते हैं या उनको कोई हानी पहजा देते हैं या उनको अपाहिच कर देते हैं तो आपको 5 साल की सजा, जुर्माना और दोनों चीजे देए भी हो सकती जानवरों पर हो रहे अपराद को रोकने के लिए भारत सरकार 1972 भारतिय वन जीवन सरक्षन अधिनियम पारित किया जिसमें जंगली जानवर के सिकार या अनावश्यक तंग से उन्हें परिशान कनने पर जेल और जुर्माना भी आपको लग सकता है हतनी की इस घटना को सुनकर मेरा दिल बहुत दुखी हुआ जानवरों को इतने प्यार से रखना चाहिए इतनी दया की भावना में रखना चाहिए जब कोई जानवर हमें नुकसान नहीं पहुचाता है तो हमको भी उनको नुकसान पहुचाने का कोई ऐसा काम नहीं करना चाहिए मेरी अब तक की वीडियो में बस इतना ही बहुत जल्दी मिलूंगी कुछ नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए मस्त रहें खुश रहें स्वास्त रहें